नमस्कार, आप देख रहे हैं COUNTRY INSIDE NEWS और मैं कौशलेंद्र पांडे आपसे मिलवाने जा रहा हूं बिहार और झारखंड के मशहूर बिल्डर नारायण सिंह से। यह बताएंगे लॉकडाउन में इनके साइट बिहार और झारखंड में इनके कई परियोजनाएं चल रहे हैं। सबसे कम उम्र में बिल्डर बनने का खिताब इनको जाता है। यह बहुत ही बेहतर प्रयास करके लोगों को सही दिशा में सही तरीके से म-, मकान बनाकर उपलब्ध कराते हैं कम कीमत पे। इनसे हम जानना चाहते हैं कि लॉकडाउन के कारण किस हालत में इनका प्रोग्राम साइट चल रहे हैं और इस ये सरकार को कुछ कहना चाहते हैं। बताइए नारायण जी।
देखिए, पहले तो सरकार को धन्यवाद देना चाहते हैं कि लॉकडाउन सही समय पर हुआ। अगर इस लॉकडाउन को लागू करने में थोड़ा सा भी विलम्ब होता तो हमको लगता है कि इसका रिजल्ट कुछ भयावह होता, लेकिन मोदी जी का या बिहार गवर्नमेंट का सबको शुक्रिया अदा करेंगे कि समय पे लॉकडाउन हुआ और ये स्थिति कंट्रोल में है। जहाँ तक बात है बिल्डरों की, तो बिल्डरों की हालत तो बहुत चिंताजनक है। चिंताजनक कहने का मतलब है कि पहले तो पटना में पानी से परेशान थे लोग, पानी सूखा, उसके बाद काम स्टार्ट होने का पोजीशन आया, तब तक से मार्च में लॉकडाउन हो गया। जितने मजदूर थे बहुत सारे लोग घर चले गए और एक दो लोग हैं जो यहाँ पे हैं, तो सारे लोग को सोशल डिस्टेंस का ख्याल रखते हुए लॉकडाउन का हम लोग पालन कर रहे हैं। काम बंद है फिलहाल और बहुत भयावह स्थिति है। आर्थिक मंदी जैसा अभी हो गई है, फ्लैट बिक नहीं रहा है, काम बंद है। अब आने वाला भी समय में दो एक महीने के बाद बारिश से पूरा जलमग्न हो जाएगा, काम फिर बंद हो जाएगा। तो स्थिति हम लोगों की बहुत भयानक है। दूसरा, हम सरकार से अपील करेंगे कि रेरा में जो भी बिल्डर का फाइल लटका हुआ है या और जो प्रोजेक्ट हैं उसमें रजिस्ट्रेशन देने में सरकार बिल्डर को हेल्प करे, ताकि ये रोज़गार जो है फिर से फूलों की तरह चहकने लगे। इसलिए कि इस पे बहुत सारे रोज़गार डिपेंड हैं। अभी ये प्रोजेक्ट देख रहे हैं, इसमें कम से कम तीस चालीस मजदूर काम करते थे, उनका परिवार चलता था। आज कोई नहीं है साइट पे। बालू वाले हैं, गिट्टी वाले हैं, सब लोगों का भरण पोषण होता था। हमारे जैसे और बहुत सारे लोग बिल्डर हैं जिनसे ये सब लोग आर्थिक अपना सहयोग देते हैं, देश के विकास में सहयोग देते हैं। लेकिन हमको लगता है कि जो स्तंभ है वो कमज़ोर होते जा रहा है। इसलिए सरकार से मैं गुजारिश करूंगा, आग्रह करूंगा कि इस पर भी थोड़ा सा ध्यान दे और इसको फिर से इस मंदी से निकालने का कुछ उपाय सोचे और हम लोगों को राहत महसूस
नारायण जी, आपको रेरा में क्या कठिनाई का सामना करता है? रेरा तो बिल्डरों के लिए और जो आवास लेंगे आपके यहाँ उनके लिए तो सहूलियत का साधन है, वहाँ क्या आपको दिक्कत का सामना करना पड़ रहा है?
रेरा बहुत अच्छा है, बहुत अच्छा है जो बिल्डर लोग काम करने वाले लोग हैं और जो समय टेकिंग हो जाता है। अब जैसे मान लीजिए दो महीना से बंद है, सारे ऑफिशियल काम बंद हैं, तो रजिस्ट्रेशन में लेट हो रहा है ना। अब अगर बरसात में किसी को रजिस्ट्रेशन मिलेगा और पूरा पटना जलमग्न हो जाएगा तो वो क्या काम करेगा? फिर तो उसको इंतज़ार करना पड़ेगा कि अगले साल मौसम आएगा, सूखेगा तो फिर काम स्टार्ट होगा। तो ये सब हम लोगों को, को परेशानी है बिहार में, पटना में खासकर।
आप सुन रहे थे बिहार और झारखंड के युवा और मशहूर बिल्डर नारायण सिंह को। इन्होंने बताया और सरकार, बिहार सरकार और केंद्र सरकार दोनों से अपील किया कि अपने जो आपने विभाग बनाया है रेरा, वहाँ पंजीकरण की गति को तेज करने की ज़रूरत है, तभी बिहार में बिल्डर सरवाइव कर पाएंगे और काम कर पाएंगे। इन्होंने सरकार से विनम्र अपील की कि रेरा को निर्देश दें कि आने वाले समय में बिल्डरों को ध्यान में रखते हुए वहाँ पंजीयन की गति को तेज़ किया जाए। हमारे वरीय संवाददाता रुपेश कुमार के साथ मैं कौशलेंद्र पराशर, पटना से।